दोस्तों, हमारा और हमारे इस समाज का अंधविश्वास से बहुत गहरा नाता है। जैसे कि यदि आप किसी कार्य के लिए घर से निकलते हैं और उसी समय कोई बिल्ली आपका रास्ता काट जाए, तब आप यह सोचते हैं कि आज कुछ न कुछ तो बुरा ज़रूर होगा, क्योंकि आज बिल्ली ने मेरा रास्ता काट दिया है। आपके मन में ऐसे न जाने कितने ही विचार उत्पन्न होने लगते हैं। कई बार तो ऐसा भी देखने को मिलता है कि हमारे अंधविश्वास ही हमारे रास्ते की अड़चन बन जाते हैं। और तो और हमने कई बार ऐसी बातें भी ज़रूर सुनी होंगी कि सुबह सुबह मैंने उस व्यक्ति की शक्ल देख ली जो बहुत पनौती है। उसकी शक्ल देखने के बाद सारा दिन खराब हो जाता है, कुछ न कुछ तकलीफें उत्पन्न हो जाती हैं, कुछ न कुछ समस्याएं ज़रूर उत्पन्न होंगी। आज का मेरा पूरा दिन ही खराब जाएगा। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि बिल्ली के रास्ता काटने से या फिर उस व्यक्ति की शक्ल के कारण आपका पूरा दिन खराब हो या ना हो, आपके जीवन में तकलीफें उत्पन्न हो या ना हो, लेकिन आपकी इस सोच के कारण आपका वह दिन अवश्य ही खराब जाएगा। इस बात को साफ और स्पष्ट तौर पर समझाने के लिए मैं आज आपके लिए महात्मा बुद्ध के जीवन की एक छोटी सी कहानी लेकर आया हूं और यह कहानी आपको सभी अंधविश्वासों से मुक्त करा देगी। आपको इस कहानी के माध्यम से यह समझ में आ जाएगा कि अंधविश्वास आपके जीवन पर कितना प्रभाव डालते हैं, ये आपके जीवन को किस तरह से बर्बाद कर देते हैं। यह कहानी उस समय की है जब महात्मा बुद्ध बुद्ध नहीं बल्कि सिद्धार्थ थे, जब वह अपनी शिक्षा ग्रहण कर रहे थे। शिक्षा पूरी होने के बाद गुरुकुल में एक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, यह देखने के लिए कि गुरुकुल का सबसे होनहार सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी कौन है। और गुरुकुल सिद्धार्थ के महल से ज़्यादा दूर नहीं था, क्योंकि राजा शुद्धोधन, जो कि सिद्धार्थ के पिता थे, उन्होंने गुरुकुल महल के पास ही बनवाया था।
जिससे कि सिद्धार्थ महाराज शुद्धोधन की आंखों से दूर ना रहें। और इसका कारण था असित मुनि की की हुई भविष्यवाणी। असित मुनि ने सिद्धार्थ के जन्म के समय पर भी यह भविष्यवाणी कर दी थी कि सिद्धार्थ बड़े होकर एक सन्यासी बनेंगे, एक साधु बनेंगे। परंतु राजा शुद्धोधन ऐसा नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने हर वो प्रयास किए थे जिससे कि सिद्धार्थ को हर एक ऐसी चीज़ों से दूर रखा जा सके जिससे उनके मन में कभी भी वैराग्य उत्पन्न ना हो सके। और वैराग्य का अर्थ यह होता है कि आपके भीतर सही प्रश्न पैदा होना, जैसे ये जीवन क्या है, क्यों है, मैं कौन हूं और मृत्यु क्या है। गुरुकुल की शिक्षा पूरी होने के बाद जो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी उसकी परीक्षा की तिथि और समय दोनों ही अब निर्धारित किए जा चुके थे। सभी विद्यार्थी अपने अभ्यास में जुट गए थे, क्योंकि हर एक विद्यार्थी गुरुकुल का सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी का वह पद पाना चाहता था। लेकिन इस प्रतियोगिता के केवल दो ही प्रबल दावेदार थे, पहला सिद्धार्थ और दूसरा उनके भाई देवदत्त। गुरुकुल में हमेशा उनके बीच प्रतियोगिताएं होती रहती थी, लेकिन उसी के साथ साथ उनके भीतर तनाव, क्रोध, अहंकार और लालच जैसे विकार भी उत्पन्न हो रहे थे। देवदत्त को ये सभी विकार उनकी माता से मिली थी। उनकी माता सिद्धार्थ से घृणा करती थी, जिस कारण धीरे धीरे देवदत्त भी सिद्धार्थ से जलने लग जाते हैं, उनसे घृणा करते हैं, उन्हें किसी भी कीमत पर वो जीतता हुआ नहीं देखना चाहते। सभी लोग अपने अभ्यास में जुटे हुए थे और धीरे धीरे एक एक दिन बीतता रहा और एक एक दिन बीतने के साथ प्रतियोगिता का वह समय भी नज़दीक आ गया। यह प्रतियोगिता 3 चरणों में पूरी होती है। पहले चरण में सिद्धार्थ देवदत्त से जीत जाते हैं। दूसरे चरण में सिद्धार्थ हार जाते हैं और देवदत्त जीत जाते हैं और तीसरे चरण में देवदत्त और सिद्धार्थ का आमना सामना होता है। लेकिन इस तीसरे चरण से पहले कुछ ऐसा होता है जिसे आपको समझना आवश्यक है।
देवदत्त की माता मंगला यह जानती थी कि उनका बेटा देवदत्त सिद्धार्थ की बराबरी नहीं कर सकते। देवदत्त के अंदर वह प्रतिभा नहीं है, जिस कारण वह सिद्धार्थ के खिलाफ एक षड्यंत्र रचती हैं ताकि सिद्धार्थ इस प्रतियोगिता में हार जाए और उनका बेटा देवदत्त इस प्रतियोगिता का विजेता बने। तीसरे चरण की यह प्रतियोगिता दंड प्रतियोगिता थी और दंड प्रतियोगिता का अर्थ यह होता है कि दोनों प्रतिभागी एक दूसरे को डंडे से हराने की कोशिश करेंगे। इस प्रतियोगिता के पहले देवदत्त की माता मंगला एक ऐसी औरत के पास जाती हैं जो जादू टोना किया करती थी। वह उस औरत से जाकर कहती हैं, मेरा पुत्र कल एक प्रतियोगिता में भाग लेने वाला है और मैं यह चाहती हूं कि वह सिद्धार्थ को हराकर इस प्रतियोगिता का विजेता बने। मैं चाहती हूं कि मेरा पुत्र ही इस प्रतियोगिता में जीते, तो कुछ ऐसा कीजिए जिससे सिद्धार्थ हार जाए और मेरा बेटा इस प्रतियोगिता का विजेता बन जाए। यह सुनकर वो औरत मंगला को एक कील देती है और मंगला से कहती हैं कि इस कील को सिद्धार्थ के डंडे में गाड़ देना, जिससे सिद्धार्थ कुछ भी नहीं कर पाएगा, उसका यह डंडा चल नहीं पाएगा और वह इस प्रतियोगिता को हार जाएगा। मंगला उस औरत की इस बात पर अत्यधिक प्रसन्न हो जाती हैं। वह उस कील को ले जाकर खुशी खुशी राजा सिद्धार्थ के उस डंडे में गाड़ देती हैं। अगले दिन प्रतियोगिता शुरू की जाती है। देवदत्त पहला वार करते हैं, लेकिन सिद्धार्थ देवदत्त के इस वार को रोक लेते हैं। देवदत्त इसी प्रकार दूसरा वार करते हैं। सिद्धार्थ अब की बार भी देवदत्त के दूसरे वार को रोक लेते हैं। इसी तरह देवदत्त तीसरा वार करते हैं और सिद्धार्थ केवल उनके वार को रोकते हैं। ऐसा कई देर तक यूं ही चलता रहा। देवदत्त लगातार वार पे वार किए जा रहे थे और सिद्धार्थ उस वार को केवल रोक रहे थे। ऐसा नहीं था कि सिद्धार्थ देवदत्त को हरा नहीं सकते थे, बल्कि वह तो अपने बड़े भाई का अपमान नहीं करना चाहते थे। यह सब देखकर राजा शुद्धोधन भी अत्यधिक दुखी थे।
क्योंकि वे चाहते थे कि उनका पुत्र अर्थात सिद्धार्थ ही इस प्रतियोगिता को जीते। पिता राजा थे और सिद्धार्थ युवराज, इसलिए उस राज्य की प्रजा भी यही चाहती थी कि युवराज सिद्धार्थ ही इस प्रतियोगिता में जीत हासिल करें। लेकिन यहाँ पर सिद्धार्थ जीतने का प्रयास कर ही नहीं रहे थे। वह तो केवल अपने बड़े भाई का अपमान नहीं करना चाहते थे, वह केवल उनके वारों को रोक रहे थे। वह अपने बड़े भाई का आदर कर रहे थे। लेकिन यह सब देखकर मंगला अत्यधिक खुश थी। उसे लग रहा था कि उस औरत का किया हुआ वह जादू टोना असर कर रहा है। अब उसका बेटा ही अर्थात देवदत्त ही इस प्रतियोगिता को जीत जाएगा। लेकिन तभी सिद्धार्थ के गुरु वहां पर आते हैं और सिद्धार्थ से कहते हैं, बेटा, मैं यहां से जा रहा हूं क्योंकि तुम मेरे सिखाए हुए गुणों का अपमान कर रहे हो, तुम मेरी दी हुई शिक्षा का अपमान कर रहे हो और मैं इतना अपमान सहन नहीं कर सकता। इतना कहकर सिद्धार्थ के गुरुवर वहां से जाने लगते हैं। तभी सिद्धार्थ उन्हें रोकते हैं और कहते हैं कि अब ऐसा नहीं होगा। जैसे ही प्रतियोगिता फिर से आरंभ की जाती है, सिद्धार्थ अपना डंडा उठाते हैं और केवल कुछ ही क्षणों में देवदत्त को पराजित कर देते हैं। चारों तरफ सिद्धार्थ के नाम की जय जयकार होने लगती है। सिद्धार्थ के पिता और सिद्धार्थ के गुरुवर बहुत प्रसन्न होते हैं। सिद्धार्थ अपने बड़े भाई से क्षमा मांगते हैं और कहते हैं कि यह सब मुझे गुरु की आज्ञा पर करना पड़ा, इसलिए मुझे क्षमा करें। लेकिन देवदत्त अपनी हार पर आग बबूला हो चुके थे। वह वहां से तुरंत ही चले जाते हैं और देवदत्त की माता मंगला को भी यह समझ नहीं आता कि आखिर ऐसा कैसे हो गया, सिद्धार्थ इस प्रतियोगिता को कैसे जीत सकते हैं, वह गुरुकुल के सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी कैसे बन सकते हैं। इधर वह सोच ही रही थी कि तभी वहां पर सिद्धार्थ को गुरुकुल का सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी घोषित कर दिया गया। दोस्तों, क्या आपको पता है कि ये जो अंधविश्वास है ये किस तरह से काम करता है? दोस्तों, ये अंधविश्वास हमारे डर के आधार पर काम करता है। जिस रास्ते पर हम जाते जाते रुक जाते हैं क्योंकि बिल्ली ने रास्ता काट दिया है, उस रास्ते पर न जाने आज से पहले कितनी ही बिल्लियों ने रास्ता काटा होगा।
लेकिन आपने उन्हें देखा नहीं, इसलिए वह रास्ता सही है। लेकिन जब आपके सामने किसी बिल्ली ने उस रास्ते को काट दिया तो वह रास्ता गलत हो गया, वह रास्ता आपके लिए दुखों का कारण बन गया। वहीं पर जब आपने ये देखा नहीं होता कि बिल्ली ने रास्ता काटा है या नहीं, तब आप बड़े ही आराम से उस रास्ते को तय कर लेते हैं और आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होता। यदि सिद्धार्थ भी यह देख लेते कि उनके डंडे में कोई ऐसी कील चुभी है जिससे उनको हानि पहुंचने वाली है, जिससे वह इस प्रतियोगिता को हार सकते हैं, तो शायद उनके मन में भी यह बात बैठ जाती और वह भी कोशिश करने के बावजूद हार मान लेते। परंतु वे इस बात से बिल्कुल अनजान थे, इसलिए वे इस प्रतिभा को आसानी से जीत सके, वे अपनी प्रतिभा दिखा सके और गुरुकुल के सर्वश्रेष्ठ विद्यार्थी का पद भी पाने में सफल रहे। लेकिन यहाँ पर एक बात और समझने वाली है कि अंधविश्वास पर विश्वास ना होना भी अंधविश्वास हो सकता है। उदाहरण से समझने की कोशिश करें तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमेशा ये कहते हैं कि बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो अब तो कुछ बहुत अच्छा होगा। तो ये एक ओवर कॉन्फिडेंस है और ऐसा होना भी गलत है, क्योंकि ऐसी स्थिति में हमारे मन में एक तरफ डर होता है तो दूसरी तरफ हम ये दिखाने का प्रयास कर रहे होते हैं कि हम इन बातों पर यकीन नहीं करते और हम जो कुछ कह रहे हैं वही सच होगा। इसलिए ऐसी स्थितियां और भी ज़्यादा खतरनाक हो सकती हैं। इसलिए ना तो अंधविश्वास पर यकीन करें और ना ही अंधविश्वास को गलत दिखाने की कोशिश करें, क्योंकि हम अक्सर ही ऐसी गलतियां करते हैं दूसरों को ये दिखाने में कि हम इन बातों पर यकीन नहीं करते, लेकिन ऐसी स्थितियां हमारे लिए और भी ज़्यादा हानिकारक हो सकती हैं। इसलिए ना तो अंधविश्वासों पर यकीन रखें और ना ही अति पर। दोस्तों, उम्मीद है कि आपने आज की इस वीडियो से ज़रूर कुछ न कुछ सीखा होगा। तो आज की इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और हमें ऐसे ही सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को भी ज़रूर दबा दें। चलिए मिलते हैं ऐसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।